दोस्तों काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है UIDAI के द्वारा। आपको बता दें UIDAI ने एक नए आधार कार्ड लॉन्च कर दिया है। वैसे तमाम आधार कार्ड धारकों के लिए जो आधार कार्ड का उपयोग करते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये जो नए आधार कार्ड आपके जारी किए गए हैं, इस आधार कार्ड को आप कैसे डाउनलोड करेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि जिन लोगों को पहले से ही आधार कार्ड बनाए गए थे तो क्या वो जो जिन्होंने पुराने आधार कार्ड download किए थे या उनके पास जो पुराना आधार कार्ड है वो वैलिड होंगे या नहीं होंगे, उसके बारे में हम बात करेंगे। और नए आधार कार्ड जारी करने का मुख्य उद्देश्य क्या है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो को आप अंत तक देखिए, पूरी जानकारी आपको बताई जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। इस प्रकार के लगातार अपडेट मैं आप तक अपडेट करता रहता हूं। फिलहाल स्क्रीन पर चलते हैं, नए आधार कार्ड दिखाते हैं, इसमें क्या बदलाव किए गए हैं और कैसे आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं।
इस नए आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा माई आधार के ऑफिशियल पोर्टल पर। इस पोर्टल पर आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड आधार, जिस वाले विकल्प पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो भी आपका आधार नंबर होगा उसे फिल करेंगे, कैप्चा कोड को फिल करेंगे, सेंड OTP पे क्लिक करेंगे, आपके नंबर पर OTP जाएगा, OTP को डालकर वेरीफाई कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है एनरोलमेंट ID से भी कर सकते हैं, वर्चुअल ID से भी कर सकते हैं। आपके नंबर पर एक OTP मिलेगा, OTP को फिल करना है और यहाँ पर डालने के बाद वेरीफाई एंड डाउनलोड वाले विकल्प पर क्लिक करना, थोड़ा सा वेट करना है। आधार कार्ड download होने के बाद उस PDF को जब आप ओपन करेंगे तो आपसे पासवर्ड मांगेगा। अगर किसी का नाम राम कुमार है तो उनको पासवर्ड के रूप में क्या डालना है, जैसे RAM और K, मतलब चार जो लेटर है ABCD का जो भी आपके नाम का आता है उसे फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ का जो भी आपका ईयर होगा सिर्फ यहाँ पर आपको ईयर लिखना होगा, ये आपका पासवर्ड काम करेगा। इसके अकॉर्डिंग जो भी आपका नाम होगा अपने नाम का चार लेटर आपको लिखना है और बिना स्पेस के आपको अपने डेट ऑफ बर्थ का साल लिखना है और एक ऑप्शन सबमिट का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने आपका जो आधार का PDF है वो खुलकर आएगा। इसमें मुख्य रूप से देखिए क्या बदलाव किए गए हैं वो समझिए। देखिए पहले आधार कार्ड का क्या काम था कि आधार कार्ड आप अपने जन्म तिथि के लिए भी उपयोग कर सकते थे और नागरिकता के लिए भी उपयोग कर सकते थे, लेकिन अब इसे हटा दिया गया है। अब जो है यहाँ पर क्लियर बताया गया कि आधार पहचान का प्रमाण है, नागरिकता या जन्म तिथि का नहीं। इसका उपयोग सत्यापन, ऑनलाइन प्रमाणीकरण या QR code offline XML की स्कैनिंग के साथ किया जाना चाहिए। मतलब कि क्लियर है कि अब आधार कार्ड का जो उपयोग है आप सिर्फ अपने पहचान के रूप में, मतलब कि आप अपना प्रमाणित करने के लिए आप पता करवा सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से कि ये व्यक्ति जेन्युइन है या नहीं है और इनका ही आधार है या नहीं। ये नहीं कि वो जो है आपका आधार कार्ड अब काम करेगा किसी भी नागरिकता के लिए या किसी भी प्रमाण पत्र को आप बनाएंगे। जैसे पैन कार्ड पहले बनाते थे तो डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको ऑप्शन मिलता था आधार कार्ड को अपलोड करने के लिए, तो ये ऑप्शन भी अब वहां से हटा दिया जाएगा। इन बातों को ध्यान रखिएगा। इसलिए आधार कार्ड को अब संशोधित किए गए हैं। जो लोग आधार कार्ड नए डाउनलोड करेंगे उसको ये पॉपअप अब उनके फर्स्ट पेज पर ही देखने को मिलेगा। बाकी जिनके पास पुराना आधार कार्ड है वो बिल्कुल वैलिड है, उनको कहीं भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये कुछ संशोधित किए गए हैं आपके आधार कार्ड में।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको डिटेल में बताया कि जो नए आधार कार्ड है वो किस प्रकार है और साथ ही साथ जिनका भी पुराना आधार कार्ड है तो ऐसा नहीं है कि आपका वो ख़राब हो चुका है, बिल्कुल आपका पुराना आधार कार्ड भी वैलिड है। जितना मान्यता नए आधार कार्ड को दिया जाएगा उतना आपका भी आधार कार्ड वैलिड होंगे। इन बातों को ध्यान रखिएगा, तो इसको लेकर चिंतित नहीं होना। लेकिन अगर आप चाहते हैं नया आधार कार्ड download करना तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी बदलावे हैं उसके बारे में हमने पूरी जानकारी आपको बता ही दिया। बाकी हमारा अपडेट अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।